John Cusack अपने फिल्मी करियर में दर्जनों फ़िल्में करने वाले जॉन क्यूसिक, जिन्हें आपका तो पता नहीं, मैंने देखा था 2012 मूवी में। ये एक्टर भी लगभग दम तोड़ चुका है अपनी एक्टिंग करियर से और अलविदा कह चुका है Hollywood की चकाचौंध को। तो हुआ क्या था, जॉन ने कई सारी फ़िल्में करी, मगर उनके फिल्मी करियर का स्केल डाउन होने लगा था साल 2005 से। साल 2005 के बाद जॉन की मूवीज को काफी कम पसंद किया जाने लगा। उस तरीके से जिस तरीके से वे अपनी फ़िल्मों में एक्टिंग किया करते थे। उन्होंने साल 2012 से साल 2016 तक 17 मूवीज करी, लेकिन उनकी कलाकारी को लोगों ने नापसंद किया, क्योंकि जॉन को लोग देखते थे एक रोमांटिक कॉमेडी टाइप बंदे की तरह। तो यहाँ शायद कह सकते हो जॉन को सही प्रोजेक्ट्स नहीं मिले। 2012 की फैक्ट्री मूवी में उन्होंने एक किरदार प्ले किया था जिसमें वे अपनी बच्ची को सीरियल किलर से बचाते हैं। तो दर्शकों को उनका एक किरदार उनकी हाल फ़िलहाल की पर्सनैलिटी से मैच होता नहीं दिखा। लव में पैशन होने के बावजूद भी जॉन की साल 2014 की movie love and mercy movie तो ठीक थी, मगर जॉन की एक्टिंग कुछ ठीक नहीं कर पाई। अगर टाइम होता पंद्रह साल पहले का तो जॉन शायद कुछ धमाल कर पाते और जो मुकाम वो खोते जा रहे हैं शायद उसे भी वापस ला पाते। अब यह सब जॉन के साथ जो हुआ वो नेचुरल भी है, क्योंकि उनकी एज हो चुकी है। जॉन हो चुके हैं चौवन साल के, तो शायद ये उनका रिटायरमेंट हो Hollywood से। लेकिन उन्होंने निराश ना होकर दूसरी कई सारी एक्टिविटीज शुरू कर दी हैं। उन्होंने लिखना शुरू किया है, उन्होंने किताब लिखना शुरू किया है। कहते हैं ना, अगर जिंदगी में कुछ खत्म होता है तो कुछ नया भी शुरू हो जाता है।